ऐसको हमने ऴृतिन क के मूली के पौदर रोप में यूज्ञ दूध की पनियों को छोटी बड़ी सब्ढ psych寺्री करथ मित्ती तयार करके मूली के बीजों को ढाल और मूली के पौदे ॹरोक है त सब्सक्राइब ने जबते जो गया है और इन में ने जो प१ार भरोने मोली ईज़े चाहिए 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 पनी के बाहर भी नीकल आई है पनी के बाहर देखे मूली निकल आई ऐसे चोटी पनियों में भी हमाई मूलिया बैठ गई है यह देखे चोटी पनियों में भी हमाई मूलिया बैठ गई है यह देखे यह देखे कुछ मूलिया हमारी कमजोर है क्योंकि जब हमने बीज डाले हैं तो किसी-किसी पनी में हमारे सब्सक्राइब दो से तीन हो गए हैं और किसी किसी पंडी में चार-चार बीज हो गए हैं जिन बीजों को ज्यादा बीज होने के कारण इनको अच्छी मात्रा में भोजन नहीं मिल पाया तो कुछ पौदे जो ताक्रत वर थे उन्होंने भोजन ले लिया यह देखिए इसमें स्टार्ट करके और जन्वरी तक की जाती है और पहाड़ी लाकों में बूली की बुगाई सितंबर से स्टार्ट करके अगस्त तक बोई जाती है मूली के पत्ति जिनका यूज हम साँख बना कर सकते है भी यूज करेंगे तो हमें भी इन बिटामिन का मेनिफिट्स मिलेगा मूली से हमें बहुत सारे फायदे हैं मूली देखिए अगर मूली को हम ही में भून के खाएं तो कफ के लिए फाइदा करती है और अगर मूली को हम हल्दी के साथ सेवन करें अगर हम मूली को हल्दी के साथ सेवन करेंगे तो जो है बावसीर के लिए फाइदा करेंगी और अगर मूली को अगर हम अनार के रस के साथ यूज़ करेंगे तो इसमें क्या होगा हीमोग्लोविन बढ़ेगा और जिससे हमें बहुत ताकत मिलेगी और हीमोग्ली जो है जो फेस पे छोटे-छोटे मुहा से निकल आते हैं तो उनके लिए फायरे मंद होती है उनसे मुहा से नहीं निकलते हैं यानि के अगर निकले हैं तो उन्हें भी फायरा करेगी और मूली जो दाटों में पिले रंके पायरिय मंद है तो और मूली का सेवन रात में नहीं करना चाहिए क्योंकि कहते हैं कि अगर मॉली में बहुत सारा आयरण पायाता है अगर रात में मॉली का सेवन करेंगे डाइजेस्ट नहीं होगा इससलिए जहारा पेट भी खराग करना चाहिए हैं अगर सलाट के रूप में आप यूसके नाज्टम सेवन करें जहांे खाली पेट मूली बहुत फाइदा करती है और अगर मूली को घा एसे ही आप और एक नूक्सान भी है मूली का कि मूली को मतलब करेले के साथ कभी भी यूज ना करे अगर आपने करेला खाया है तो मूली कत्त इंशाया और इस तरह हम यह चाहते हैं कि आप भी मूली को अपने घर में उगाएई इस तरह देखिए आपके बरटन हो जो भी पॉर्ट हो उसमें आप मूली इस तरह यह गा ले और मेरी तरह आप भी मूली का का फाइदा उठाएं और आपको ताजी मूली मिलेगी जिसे आप भी अपने सिहता ख्याल रखें और इस तरह मिलते हैं हैं अगले अपने दूसरे वीडियो में और अन्य पौदे के साथ तब तक के लिए थैंक यू